जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे जो फसलें या पौधे होते हैं उनकी ग्रोथ के लिए लगभग पंद्रह सोलह जो पोषक तत्व हैं वो ज़रूरी होते हैं। उनमें जो सबसे प्रमुख अपने पास में आते हैं, जिनको प्राथमिक पोषक तत्व भी बोलते हैं, वो एन पी के, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम आता है। और उसके अलावा जो चौथा सबसे महत्वपूर्ण अपने पास में पोषक तत्व है वो आता है कैल्शियम। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लिक्विड कैल्शियम के बारे में। इसकी जो कंप्लीट जानकारी है वो मैं आपको दूंगा यहाँ पे कि किस तरीके से इसका प्रयोग है वो हमारी फसलों को फ़ायदा पहुंचाता है और इसकी प्राइस क्या है, इसकी डोज क्या है, ये सारी बातें इस वीडियो के अंतर्गत हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो कैल्शियम होता है वो और भी कई रूपों में, जैसे कि कैल्शियम नाइट्रेट है, कैल्शियम क्लोराइड है, या उसके अलावा जिप्सम है, उसके साथ में भी जो कैल्शियम अपने पास में आता है, परंतु वो सॉलिड फॉर्म में होते हैं। आज हम बात करने वाले हैं इसे लिक्विड कैल्शियम के बारे में। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कैल्शियम हमारी फसलों में क्या काम करता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि फसलों में कैल्शियम की डेफिशिएंसी या कमी हो गई है, उसको हम किस तरीके से पहचानें। तो जो आपकी पत्तियां होती हैं उनमें कर्लिंग शुरू हो जाती है, यानी कि वो इस तरीके से कुछ मुड़ने लग जाएंगी। उसके अलावा जो उनका तना है वो कमज़ोर हो जाएगा, जो आपकी पौधे हैं वो आसानी से टूट जाएंगे। तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि जो आपकी फसलें हैं उनमें कैल्शियम की कमी हो गई है। अब इस कमी को दूर करने के लिए जो कैल्शियम का इस्तेमाल हम कर रहे हैं वो काफ़ी अपने पास में अलग-अलग जो वैरायटियाँ हैं, जैसे कि दस परसेंट, चालीस परसेंट, सत्तर परसेंट, तीस परसेंट, जिनमें कि कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम क्लोराइड, उसके अलावा जिप्सम के रूप में भी जो कैल्शियम आता है, और अपने पास में जो कंसनट्रेटेड कैल्शियम जिसमें ग्यारह प्रतिशत के रूप में कैल्शियम होता है, इन काफ़ी सारे जो रूपों का प्रयोग करके आप अपनी फसल में कैल्शियम की पूर्ति कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इनमें से सबसे प्रभावी अपने पास में जो कैल्शियम आता है वो आता है भाई लिक्विड कैल्शियम। ये सबसे फास्ट तरीके से कार्य करता है और सबसे ज़्यादा रिजल्ट और सबसे जल्दी रिजल्ट आपको इसी जो कैल्शियम है इसके द्वारा आपकी फसल में देखने को मिलता है। इसका जो कारण है वो मैं आपको अभी बताता हूँ। जो आप दूसरे कैल्शियम जैसे कि आप कैल्शियम नाइट्रेट के रूप में इस्तेमाल करते हैं तो उसमें नाइट्रोजन भी आती है। जब आप उसका स्प्रेइंग कर निकालते हैं तो फसल की जो नाइट्रोजन होने के कारण ग्रोथ है वो और ज़्यादा वो बढ़ाएगा, और ग्रोथ ज़्यादा बढ़ाने से उसमें जो कैल्शियम है उसकी और ज़्यादा अपने पास में ज़रूरत है वो पड़ेगी। तो इस तरह से उसकी जो डेफिशिएंसी है कैल्शियम की वो प्रॉपर तरीके से पूरी नहीं हो पाती है। दूसरे जो आपके पास में आते हैं कैल्शियम के रूप, उनका यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो पौधे की जड़ें मान लीजिए आपकी पहले से कमज़ोर हैं और आप उसको सॉलिड रूप में डाल रहे हैं तो उन जड़ों के द्वारा उसको अपटेक करने की जो प्रक्रिया है वो ना के बराबर हो पाती है, नहीं हो पाती है, जिससे हमें जो डिज़ायर्ड रिजल्ट है वो नहीं मिल पाता है।
पर जब आप इस लिक्विड कैल्शियम का इस्तेमाल अपनी फसलों में करते हैं तो जैसे ही आप इसका स्प्रिंग निकालते हैं तो यह पौधे की जो पत्तियां होती हैं या उसमें जो और भी दूसरे पोर या छिद्र होते हैं उनके द्वारा तुरंत ये एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और जिससे हमें तुरंत जो इसका रिजल्ट है वो देखने को मिलता है।
अब हम
हम बात करते हैं कि यह मुख्य रूप से कार्य क्या करता है। तो कैल्शियम है वो हमारे जो पौधे में स्टेम्स होती हैं, जो उसकी कोशिकाएं होती हैं, उनको वृद्धि करने का अपने पास में कार्य करता है। उसके अलावा जो उनमें सेल डिवीजन, जो कोशिका विभाजन होता है, जो उनकी कोशिका भित्ति होती है उसको ये मजबूत बनाता है और जो उसमें एंजाइम्स होते हैं उनकी प्रक्रिया को भी ये काफ़ी प्रमोट करता है, जिससे हमारे पौधे में जो पोषक तत्व हैं उनको जो लेने की क्षमता होती है उसमें बढ़ोतरी होती है। साथ में यह जो विषम परिस्थितियां होती हैं उनके प्रति भी पौधे को सहनशील अपने पास में बनाता है, जैसे कि अधिक सर्दी है, बरसात है या जो अधिक गर्मी है। उसके अलावा जो पौधे की रूट्स होती हैं उनको यह डेवलप करने का कार्य करता है, जिसकी वजह से अधिक से अधिक जो पोषक तत्व हैं वो पौधे तक अपने पास में पहुंच पाते हैं। पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, जिससे वो बीमारियों के प्रति और जो कीट होते हैं अपने पास में उनके प्रति भी प्रतिरोधक क्षमता उनमें विकसित हो पाती है।
हम बात करें कि इसे जो लिक्विड अपने पास में कैल्शियम है इसका इस्तेमाल आप कौन कौन से फसलों में कर सकते हैं, तो लगभग सभी तरह की फसल, चाहे कोई आपके पास में सब्जी वर्गीय फसल हो, चाहे कोई फ्रूट वर्गीय फसल हो या कोई पल्सेज, धान वगैरह, अनाज वर्गीय कोई भी फसल हो, आप सब में इसका इस्तेमाल वो कर सकते हैं। डोज के बारे में हम बात करें तो यदि आप फॉइलर स्प्रे के रूप में इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो लगभग आप जो बीस एम एल की टंकी है उसमें लगभग तीस एम एल यानी कि प्रति एक लीटर पानी पे आप डेढ़ एम एल जो दवा है उसका लेकर घोल बना करके और स्प्रेइंग कर सकते हैं। ड्रेंचिंग में यदि आप कर रहे हैं तो लगभग दो लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इसका इस्तेमाल है वो करने की मैं सलाह दूंगा। इसके साथ में हम इसकी जो प्राइस है उसके बारे में बात कर लें तो जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये अपने पास में 500 सौ एम एल का एक दवा है और इस पे चार सौ तीस रुपये प्रिंट रेट है। तो ये लगभग आपको साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास जो मार्केट में उपलब्ध हो जाती है। आप ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे भी इसको परचेज कर सकते हैं। हाँ, जो अलग-अलग कंपनी है उसका थोड़ा बहुत रेट है वो ऊपर नीचे इसका हो सकता है। यदि हम बात करें कि एक फसल में हमें इसके कितने स्प्रे निकालने चाहिए तो जो कोई सब्जी वर्गीय यदि आपकी फसल है तो उसमें लगभग तीन से चार स्प्रे आप दस या बारह दिन के जो अंतराल के ऊपर इसके ले सकते हैं, जिससे हमें एक अच्छा और बेहतरीन रिजल्ट मिले। कब हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो फ्लोरिंग जो स्टेज होती है उस समय आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या जो फ्रूटिंग स्टेज होती है उस समय आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो एक बेहतरीन रिजल्ट है वो आपको मिलेगा।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि मेरे द्वारा जो दी गई जानकारी है वो ज़रूर आपकी थोड़ी बहुत हेल्प करेगी। और यदि ऐसा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी अधिक जो सर्दी है वो अभी हो रही है, उसमें हम आपके लिए शूट कर रहे हैं। तो जब आप वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, तो थोड़ा सा मोटिवेशन है वो भी हमें मिलता है कि इस तरह का कंटेंट है वो किसान साथियों के लिए और भी हम बनाएं, जिससे अधिक से अधिक जो किसान भाई हैं वो लाभान्वित इस इन चीज़ों से हो पाएँ। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्द मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।